हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश कुमार महतो और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वेलकम। यहाँ हम class12thphysics में Chapter 5 जिसका नाम है magnetism and matter, इसका आज हम पार्ट 3 लेकर आए हुए हैं। पार्ट 2 में मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था जहाँ पर क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा था magnetic field intensity का एक्सप्रेशन निकालने ड्यू टू bar magnet के कारण ऑन द एक्सियल लाइन पर, और इस वीडियो में इक्वाटोरियल लाइन पर आपको वही क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन में फिगर की तरफ सबसे पहले डिस्कस करेंगे फिगर के बारे में। तो फिगर में क्या है, एक डायपोल है, ठीक है, एक मैग्नेटिक डायपोल है, एस पोल एन पोल वाला, ठीक है, दो पोल वाला। और इसका मैग्नेटिक डायपोल का तो आप जानते हैं कि टोटल लेंथ कितना होता है, टू एल होता है। यहाँ पर एक पॉइंट क्या है, पी है, पी का एस से दूरी कितना है, root under L square plus R square है। उसी तरह से पी का एन से दूरी कितना है, root under R square plus L square है, ठीक है। यहाँ से पी का ओ से दूरी कितना है, आर है, ठीक है। तो ये हो गया फिगर के बारे में, वही जो हम लिखे, जो हम अभी बोले उसको लिखेंगे फिगर के बारे में। कंसीडर क्या किए है कि एक मैग्नेटिक डायपोल है जिसका लेंथ टोटल टू एल है, एक पॉइंट पी है जो आर दूरी पर स्थित है from mid point of the dipole, dipole का ये वाला क्या है, वो तो मिड पॉइंट है, ठीक है। अब हम लोग निकालेंगे पी पॉइंट पर magnetic field intensity निकालेंगे ड्यू टू एस पोल के कारण, फिर पी पॉइंट पर magnetic field intensity निकालेंगे ड्यू टू एन पोल के कारण। तो आप जानते हैं magnetic field intensity का एक्सप्रेशन क्या होता है, जिस तरह से हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का पढ़े थे, ये बराबर क्या पढ़े थे, one by four pi epsilon naught क्या पढ़े थे, क्यू बाई आर स्क्वायर पढ़े थे। उसी तरह से बी का भी होता है, क्या होता है, म्यू नॉट बटे फोर पाई होता है, और म्यू नॉट बटे फोर पाई होता है, और यहाँ पर चार्ज के जगह में क्या आ जाता है, पोल स्ट्रेंथ आ जाता है और डिस्टेंस का होल स्क्वायर, बस, ठीक है। तो ये वाला एक्सप्रेशन हम लोग यहाँ पर अभी यूज़ करेंगे। तो यहाँ से बी बराबर क्या हो जाएगा, म्यू नॉट बटे फोर पाई एम बटे रूट अंडर हो जाएगा R square plus L square को होल स्क्वायर। तो यहाँ से हो जाएगा, क्या हो जाएगा, यहाँ से फिर क्या हो जाएगा, बी, बी वन हम लोग माने थे एस पोल के कारण, फिर एन पोल के कारण बी टू मानेंगे, तो म्यू नॉट बटे फोर पाई हो जाएगा, एम बटे रूट खत्म हो जाएगा स्क्वायर फंक्शन, ठीक है। तो R square plus L square, इसका डायरेक्शन भी आप देख सकते हैं, डायरेक्शन इसका किधर हो जाएगा, देखिए इसका डायरेक्शन हो जाएगा, हम लोग जानते हैं कि डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन कितना किधर होता है, डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन होता है आपका साउथ टू नॉर्थ होता है, ठीक है। डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन साउथ टू नॉर्थ होता है। तो यहाँ से इसका डायरेक्शन किधर हो जाएगा, देखिए ये जो है ना, यहाँ पर मान लेते हैं एक, मान लेते हैं एस पोल वाला रखा गया है, तो या फिर मान लेते हैं एन पोल वाला रखा गया है, तो यहाँ पर एन पोल वाला रखा गया है, तो एन पोल और एस पोल में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। तो ये वाला किधर खींच रहा है इसको, इस तरह खींच रहा है, magnetic field का डायरेक्शन इधर हो रहा है, खींच रहा है इसको, ठीक है। तो खींच रहा है तो इसका डायरेक्शन किधर हो रहा है, अलॉन्ग एन एस, ठीक है, अलॉन्ग एन एस। तो यहाँ पर अलॉन्ग पी एस है, इसका मतलब यहाँ पर क्या है, एस पोल के कारण यहाँ पर इसका रिपल्सन हो रहा होगा शायद, तभी ना यहाँ पर, तो यहाँ पर आप अलॉन्ग इसका एन एस लिख सकते हैं, ठीक है, N S, so along P S, ठीक है, क्योंकि हम यदि मान लेते हैं यहाँ पर एस है तो एस एस रिपल्सन यहाँ पर होगा, ठीक है। या फिर इसको आप इस तरह लॉजिक से भी समझ सकते हैं, किस तरह समझ सकते हैं इसको कि हम लोग, हम लोग जानते हैं कि डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन किधर होता है, डायपोल मोमेंट का साउथ टू नॉर्थ होता है अंदर में, और बाहर में magnetic field का डायरेक्शन किधर होता है, नॉर्थ टू साउथ होता है, नॉर्थ टू साउथ और फिर बाहर अंदर में साउथ टू नॉर्थ होता है। magnetic field का हम बोल रहे हैं, ठीक है, डायपोल मोमेंट का नहीं बोल रहे, हम magnetic field का बोल रहे हैं। magnetic field का डायरेक्शन किधर होता है, नॉर्थ टू साउथ होता है, और अंदर में साउथ टू नॉर्थ। तो इस तरह से नॉर्थ से बाहर निकलकर ठीक है, नॉर्थ से बाहर निकल कर ये इधर आ रहा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा पी एस हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसको देखेंगे, ठीक है, तो इस तरह से हम इसको देखेंगे तो ये हमारा डायरेक्शन भी हम लोग जानेंगे अलोंग पी एस हो गया, ठीक है, पी से एस की ओर आ रहा है। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे सिमिलरली उसी प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी निकालेंगे पी पॉइंट पर ड्यू टू एन पोल के कारण। एन पोल के कारण भी कुछ नहीं, वही होगा, ठीक है, रूट रूट का होल स्क्वायर था तो रूट खत्म हो गया, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो इसका direction along N P, N से पी की ओर है, देखिए इसका भी डायरेक्शन देखिए अलोंग एन से पी की ओर है, एन से ये देखिए इसको अट्रैक्शन कर रहा था इसलिए अलोंग पी एस, और यहाँ पर क्या हो रहा है रिपल्सन कर रहा है, देखिए इसको उधर धकेल रहा है यानी अलोंग एन पी, ठीक है। तो ये देखिए दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों का मैग्नीट्यूड देखिए मॉडुलस ऑफ बी वन बराबर है मॉडुलस ऑफ बी टू, तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड सेम है, इसका मतलब क्या है दोनों का मैग्नेटिक फील्ड सेम है, भले डायरेक्शन अलग अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हमको क्या निकालना है, हमको रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, ठीक है, रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड। तो रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालेंगे, रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड हमको तो एक ही कोई मैग्नेटिक फील्ड चाहिए ना, रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड हमको थोड़ी अलग अलग चाहिए। तो रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालेंगे, ये इधर ले रहा है, ये इधर खींच रहा है, तो यहाँ पर दो वेक्टर हमको मिल रहे हैं, देखिए इस तरह से दो वेक्टर मिल रहे हैं। तो दो वेक्टर जब भी मिलता है हम लोग या तो triangle law of vector addition का यूज करते हैं रिजल्टेंट निकालने के लिए, या तो हम लोग क्या निकालते हैं, हम लोग parallel law of vector addition का यूज करते हैं, ठीक है, parallelogram law of vector addition. तो यहाँ पर देखिए यहाँ से दोनों का डायरेक्शन अलग अलग है, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा parallelogram law of vector addition लगेगा। तो इस तरह से हम लोग इसको मिला सकते हैं, ठीक है, इस तरह से इसको मिला सकते हैं, मिला सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसका रिजल्टेंट इधर होगा, तो रिजल्टेंट यहाँ आर मान लेते हैं, तो रिजल्टेंट आर बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर हो जाएगा, ये कंपोनेंट का होल स्क्वायर मान लेते हैं ये ए है तो ए का होल स्क्वायर और ये कंपोनेंट तो बी का होल स्क्वायर और plus two A B cos theta, ठीक है। तो वही वाला यूज करेंगे यहाँ पर, देखिए तो A square plus B square, यानी यहाँ पर ए क्या है बी वन का होल स्क्वायर, बी क्या है बी टू का whole square plus two B one B two cos theta, ठीक है। हम लोग parallelogram law of vector addition लगा दिया, आप क्लास इलेवन में पढ़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग निकालेंगे तो हम लोग क्या भी देखें, हम लोग के पास गिवन में दिया है बी वन बराबर बी टू है, तो यहाँ पर जहाँ जहाँ बी टू है वहाँ पर हम लोग बी वन लिख दें, यहाँ बी टू है तो यहाँ पर बी वन लिख दिए, यहाँ बी टू है तो यहाँ पर बी वन लिख दिए, तो बस सब कुछ नहीं किए, ए को बी वन ए को बी वन, तो दो को बी वन का होल स्क्वायर और बी वन बी वन, तो टू बी वन का होल स्क्वायर तो कॉस थीटा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हम कॉमन ले लेते हैं, टू बी वन का होल स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं, तो इसका जगह में वन बचा और इसका जगह में ये वाला बचा कॉस थीटा, तो कॉस टू थीटा, तो one plus cos two theta हो गया। तो अब देखिए यहाँ पर जो हो गया रूट अंडर, रूट अंडर हो गया टू बी वन का होल स्क्वायर और one plus cos two theta, ये आपका फॉर्मूला होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा का, ठीक है। ये आपका फॉर्मूला होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि हम लोग जानते हैं, हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि कॉस टू थीटा बराबर होता है, हम लोग जानते हैं कॉस टू थीटा बराबर होता है two cos square theta, two cos square theta और प्लस वन होता है, ठीक है, sorry two cos square theta minus one होता है, माइनस वन। और हम लोग जानते हैं एक और हम लोग कॉस टू थीटा का चार फार्मूला होता है ना, तो कॉस टू थीटा का एक formula two cos square theta minus one होता है, तो ये माइनस वन इधर जाएगा तो, तो क्या हो जाएगा one plus cos two theta बराबर टू कॉस स्क्वायर थीटा। तो यहीं पर हम लोग पुट किए one plus cos two theta का जगह में टू कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखिए, यहाँ पर देखिए क्या क्या रूट से बाहर निकलेगा, बी वन बाहर निकलेगा और कॉस यहाँ पर बी वन बाहर निकलेगा, ठीक है, और कॉस स्क्वायर से एक कॉस बाहर निकलेगा तो बी वन और कॉस थीटा बाहर निकलेगा और दो दूनी चार से एक टू भी बाहर निकलेगा, तो two B one cos theta हो जाएगा बाहर, ठीक है, two B one cos theta बाहर आ गया। अब देखिए अब हमको तो magnetic field का वैल्यू चाहिए ना, magnetic field का एक्सप्रेशन चाहिए, तो हम लोग बी वन का यहाँ पर जो है ना बी वन, ये बी वन का जो यहाँ पर हमको वैल्यू पुट करना है, तो बी वन का वैल्यू तो यहीं पर हम निकाले थे, देखिए बी वन का वैल्यू, देखिए ही बी वन का वैल्यू तो हम यहीं पर निकाले थे, लेकिन यहाँ पर हमको डिस्टेंस नहीं पता था, ठीक है, तो यहाँ पर हम डिस्टेंस नहीं पुट कर सकते थे, तो वही डिस्टेंस तो हम लोग निकालेंगे इस ट्रायंगल का यूज़ करके, इस ट्रायंगल का यूज़ करके, इस ट्रायंगल एस ओ पी में, ठीक है। तो एस ओ पी में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये वाला root under R square plus L square, ठीक है। तो यहाँ पर हमको आर निकालना है, ठीक है। आर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये वाला ट्रायंगल में काम लेंगे एस ओ पी में, तो हम लोग लिखेंगे साइन थीटा, हम लोग लिखेंगे, हम लोग क्या लिखेंगे, साइन थीटा यदि करेंगे तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, P by H R by root under R square plus L square, ठीक है, ठीक है, पी बाई एच हो गया। और अगर हम लोग कॉस थीटा करेंगे, कॉस थीटा तो क्या हो जाएगा बी बाई एच, तो बी यहाँ पर क्या है एल है, तो एल बटे root under R square plus L square. तो देखते हैं कौन वाला वहाँ पर यूज होगा, ठीक है, ये आपको पता ही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कॉस थीटा का यूज़ किया गया, तो कॉस थीटा बराबर बी, बी बाई एच होता है, तो L by root under L R square plus L square. तो देखिए अब यहाँ पर क्या हुआ, बहुत बारीकी से आप समझिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जहाँ पर बी का एक्सप्रेशन निकाले थे ना, वहाँ पर देखिए, वहाँ पर कॉस थीटा भी आया था, देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए बी बराबर two B one cos theta भी आया, तो यहीं पर हम कॉस थीटा का ही वैल्यू हम लोग यहाँ पर पुट कर देते हैं, ठीक है, कॉस थीटा का ही वैल्यू, देखिए कॉस थीटा, कॉस थीटा का भी वैल्यू निकाले ना यहाँ पर हम लोग। तो देखिए अब हम लोग कंफ्यूज हुए थे ट्रायंगल में कि हम लोग साइन थीटा लेंगे ना कॉस थीटा लेंगे, तो देखिए आपका एक्सप्रेशन में क्या निकला है, आपका एक्सप्रेशन में कॉस थीटा निकला है, तो आप कॉस थीटा लीजिए, ठीक है, साइन थीटा को नहीं लीजिए। तो कॉस थीटा बराबर बी बाई एच, तो बी क्या था एल था, एच क्या था root under R square plus L square, तो इसको ले लेना है, ठीक है। यहाँ से पता चल जा रहा है कि हमको क्या लेना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग वैल्यू पुट कर दिए, एक यहाँ पर, यहाँ पर वैल्यू पुट कर दिए यहाँ पर, तो यहाँ पर बी है और टू बी वन का जगह में बी वन तो आपका ऊपर में निकाले थे, और कॉस थीटा का value L by root under R square plus L square. तो देखिए यहाँ पर सिंपल सा यहाँ पर आ गया L two L, two L into M. आप, आपको कुछ याद आ रहा है, हम लोग कुछ पहले पढ़े थे टू एल इंटू एम हम लोग पढ़े थे, डायपोल मोमेंट याद आ रहा है कुछ? हाँ, जिस तरह से हम लोग पढ़े थे ना पी बराबर टू एल इंटू क्यू, तो उसी तरह से एम बराबर होता है टू एल इंटू एम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग एम इंटू टू एल की जगह में कैपिटल एम लिख दिए और म्यू नॉट बटे फोर पाई को उसी तरह रहने दिए और रूट अंडर इसको उसी तरह से रहने दिए। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी बेस में देखिए R square plus L square, यहाँ पर भी R square plus L square, लेकिन एगो रूट में है एगो रूट में नहीं है, यानी एगो गोटा गोटी है एगो वन बाई टू है, ठीक है। तो वन बाई टू और वन क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा। तो इसको शॉर्ट में हम लोग क्या लिख दिए, थ्री बाई टू लिख दिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका फाइनल एक्सप्रेशन आ जाता है, यहाँ पर फाइनल आपका एक्सप्रेशन आ जाता है magnetic field on the equatorial line में ड्यू टू bar magnet पर, ठीक है, bar magnet के कारण। तो यहाँ पर क्या आता है, रो बी बराबर आता है mu naught by four pi, capital M क्या है यहाँ पर डायपोल मोमेंट है, ठीक है, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है, और R square plus L square का पावर में थ्री बाई टू, ठीक है। तो इसको आप याद रखना है एक्सप्रेशन को, कभी एमसीक्यू में आपसे पूछ दे तो आपको लिखना है, ठीक है, टिक करना है। तो ये वाला आपको यदि समझ में आया तो आप लाइक करें वीडियो को और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूले, और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जाए तो, और इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दूंगा। तो बस अभी के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम।